Hi friends, welcome to our channel Super Trader Lakshya. यहाँ पे बात करेंगे किस तरीके से आप अगले साल को अप्रोच कर रहे हो और क्या हो सकता है मार्केट में और क्या मार्केट इसी तरीके से ऊपर जाता जाएगा और कोई करेक्शन नहीं आएगा। ये बहुत सारे लोगों को डाउट है कि यहाँ पे मार्केट अब नहीं गिरेगा, अब एक नए भारत की शुरुआत हो चुकी है और बस ऊपर ही जाता जाएगा। तो मैं आपको बता दूं कि ऊपर जाएगा, आज से दो साल बाद जहाँ पे हम हैं उससे ऊपर हो सकता है, लेकिन उससे पहले बीच बीच में झटके भी मारेगा। झटके इसलिए मारता है मार्केट ताकि जो वीक हैंड्स हैं, कमज़ोर लोग जो घुसे हुए हैं, जो मार्केट को इजी मनी समझते हैं, वो निकल सकें, उनको निकाला जा सके, क्योंकि मार्केट सिर्फ स्ट्रॉन्ग हार्ट के लिए है, मजबूत दिल वालों के लिए है। तो सबसे पहली चीज़ आपको ये समझनी है कि अगर मार्केट में आप आए हैं, आप इन्वेस्टर हो, तो आपका नज़रिया दो से पाँच साल का होना चाहिए, two to five years minimum आपका टाइम होराइजन होना चाहिए। और दूसरी चीज़ है, जो पैसा आप लगा रहे हो वो पैसा आपका बहुत इंपॉर्टेंट पैसा नहीं होना चाहिए जिससे आपको कुछ करना है, वरना फिर आप गलत जगह आ गए हो। वरना ये अगर मार्केट यहाँ से करेक्शन देता है और तीन से छः महीने, थ्री टू सिक्स मंथ का एक कंसोलिडेशन आता है, तो उसमें आपका पैसा फंस जाएगा। तो पैसा वही लगाइए जो आप एक साल, अगले वन ईयर तक कुछ भी नहीं करने वाले हो, टच नहीं करने वाले हो, वो पैसा मार्केट में आना चाहिए। अब दूसरी चीज़ है, लेवल्स कौन से हैं, कितना मार्केट यहाँ से गिर सकता है। तो टेक्निकली बात करूंगा अभी फिलहाल कि अगले 2024 में हम क्या-क्या देख सकते हैं। सबसे पहली चीज़ है, इमीडिएटली जो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट मुझे दिखता है वो दिखता है आपको 20,300 के आसपास। यहाँ से मार्केट जो करंट लेवल है 21,700, 800 हम टच कर चुके हैं। यहाँ से अगर करेक्शन शुरू होगा, लास्ट टाइम कहाँ पे गए थे हम, 19,800 पे गए थे और आई थिंक 18,800 पे गए थे, सॉरी 18,800 पे गए थे। और उसके बाद फिर हमने एक बहुत बड़ी रैली देखी और अभी जो रैली चल रही है उस रैली में अब थकावट आ सकती है। अगले दस से पंद्रह दिन में कुछ यहाँ पे करेक्शन की उम्मीदें आ सकती हैं। टेक्निकल जो एनालिसिस अगर हम करते हैं तो आरएसआई की बात करूं, डेली टाइम फ्रेम में निफ्टी में बियरिश डाइवर्जेंस बन रहा है, डेली टाइम फ्रेम में बड़ा टाइम फ्रेम है और अगर ये सही होता है तो पहला जो सपोर्ट है 21,200 के आसपास होगा और दूसरा जो सपोर्ट है उसके उसको तोड़ने पे वो आएगा आपका सीधे 20,200 पे। तो मार्केट यहाँ से 15-1600 पॉइंट का डिप दे सकता है, तो उसके लिए आपको तैयार रहना है। वो एरिया होगा जहां पे आपको नई एंट्री और नया पैसा लगाना चाहिए। अभी क्या करें, ऑलरेडी अगर गले तक घुसे हुए हैं, अगर गले तक आप घुसे हुए तो आपको ये समझना है कि अगर आप एक साल से ज़्यादा पैसा मार्केट में रखते हो और प्रॉफिट कमाते हो तो आपको टेन परसेंट टैक्स लगता है। अगर आप एक साल वन ईयर के पहले बेचते हो तो फिफ्टीन परसेंट लगता है। अगर ये डैमेज फिफ्टीन हंड्रेड पॉइंट का निफ्टी में होगा तो क्या मिड कैप इंडेक्स कितना गिरेगा, जो आपके स्टॉक्स हैं छोटे मोटे स्टॉक्स कितने गिरेंगे? तो मुझे लगता है छोटे मोटे स्टॉक्स आपके ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव परसेंट गिरेंगे। अगर आप ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव परसेंट का डिप आता है पोर्टफोलियो में तो आप सोचो ट्वेंटी फाइव परसेंट नीचे आपको कितना लॉस हो रहा होगा। और अगर आप यहाँ पे बेच दें और टैक्स भी दे दें आप, Long short term capital gain, तो भी आपको कितना पैसा टैक्स में देना पड़ेगा। तो ये कैलकुलेशन आप लगाओगे तो आपको खुद समझ में आ जाएगा आपको करना क्या चाहिए। और ये मैथ लगाना जरूरी है, ये कोई नहीं बताएगा आपको। आपको बताएंगे लेते जाइए लेते जाइए, ऐसा लग रहा है कि हम धन्ना सेठ हैं, हमारे पास कहीं से पाइपलाइन है, पैसा आता जाएगा हम लेते जाएंगे। अरे भाई, हर इंसान के पास लिमिटेड पैसा है, वो कभी आपको नहीं बताएंगे निकलना कहाँ पे है, और निकलना वहां पे है जहां दुनिया ग्रीडी हो रही हो और घुसना वहां पे है जहां दुनिया फियर कर रही हो। तो दुनिया फियर करेगी 20,300 के पास और इस समय दुनिया पूरी ग्रीडी हो रखी है। तो ये एक पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट है लेवल वाइज जो निफ्टी के हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ। जो मिड कैप है, ठीक है, मिड कैप क्यों बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि मिड कैप इंडेक्स आपका बहुत बड़ा इंडिकेशन है कि कितना मार्केट यहाँ से गिरता है, तो आपको कहाँ पे मेनली लेना चाहिए। तो 40,400 जो लेवल है मिड कैप इंडेक्स का, करंटली हम 46,200 पे हैं, तो 40,400 लेवल है जहां पे आपको लेने का मौका मिलेगा। 4,400 से लेके 41,500 इस जोन में जब आए उस एरिया पे आपको समय देगा, वहां पे आपको एंट्री करने के मौके मिलेंगे। और ये जब आएगा तो आपको ज्यादा, मैं कहूंगा कि 10 डेज 15 डेज में आप वहां पहुंच सकते हो। मतलब 15 दिन में मिड कैप इंडेक्स 10% गिर सकता है, और 10% नहीं 12% अप्रोक्सीमेटली, और 12% अगर मिड कैप इंडेक्स गिरेगा तो स्टॉक 30% गिरेंगे, ये भी आप जान लो। तो जब 30% नीचे स्टॉक मिलना है तो वहां पे हम एंट्री करेंगे। तो ये सारी चीजें मैं क्यों बता रहा हूँ, इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि 2024 उतना आसान नहीं रहने वाला जितना आप समझ रहे हो। कई लोग बोल रहे हैं रेट हाई थे हम ऊपर चले गए, रेट कट होंगे तो हम फिर तो और ऊपर जाएंगे ना। लेकिन आप इतिहास देखो, 2018 देख लो या उसके बाद देख लो, जब भी रेट कट शुरू हुआ है उसके बाद ही मार्केट गिरना शुरू हुआ है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको ध्यान देनी है कि दुनिया को ऐसा दिखाया जाता है। देखो मार्केट में 10% लोग पैसा बनाएंगे, 90% नहीं बनाएंगे, ये सत्य है। और 90% जो है लॉन्ग टर्म में बैठे रहेंगे बैठे रहेंगे, इस अगले एक साल में नहीं बनाएंगे, फिर उसके अगले साल बाकी के जो 10% फंसे होंगे वो बना लेंगे। तो एक ही साल पे 90% पैसे नहीं बनाएंगे, 10% बनाएंगे। अब जो 90% है उनको क्यों वो पैसे नहीं बनाएंगे, क्योंकि उनको दिखाया जाएगा कि बस ये तो जाए जा रहा है, ये तो चांद की सैर करने निकला है मार्केट, ये कहीं नहीं जाएगा, इस चांद तक टच करेगा फिर आएगा। तो ये प्रॉब्लम है और आप मान लेते हो कि चांद तक जाएगा और वो लोग निकल चुके होते हैं। अभी देखो प्रमोट आईपीओ आ रहे हैं, आईपीओ का आने का मतलब क्या है पता है, प्रमोटर्स बेच बेच के अपना स्टेक पब्लिक को पकड़ा के थाम के निकल रहे हैं। और हाई जब मार्केट होता है तो उनके आईपीओ में लिक्विडिटी जो पैसा है वो आसानी से आ जाता है, इसलिए आईपीओ धर धर के आ रहे हैं। तो आपको समझना है कि कंपनी का मालिक अपनी हिस्सेदारी क्यों बेच रहा है। अगर उसकी कंपनी इतनी अच्छी है, आप देखो आज भी हल्दीराम, ये बीकानेर, इतनी कंपनीज प्राइवेट है, ठीक है, जीरोधा प्राइवेट है, क्यों? क्योंकि माला माल छाप रहे हैं। लेकिन कंपनी आईपीओ कौन ला रही है? जो कंपनियों की हालत जब बिगड़ने लगती है तो आईपीओ आने लगता है। तो अभी देखो आप भर भर के आईपीओ आ रहे हैं, लिक्विडिटी भर भर के है, तो ये एक मौका है उनके लिए आपको चिपकाने का माल। मैं हमेशा ये कहूँगा, आपको सही वैल्यू मिलेगी उसके बाद जब एक bear market आएगा, वही स्टॉक जो आईपीओ में आया है आपको ट्वेंटी परसेंट सस्ता मिलेगा। तो आप बोलोगे यार हमको तो महंगे में पकड़ा दिया, तो आप समझदार बनो ना, आप उसका वेट करो। तो यही मैं कह रहा हूँ, अगले महीने दो महीने में अगर डिप आता है तो कौन से लेवल्स हैं जहाँ पे आपको एंट्री करनी चाहिए, उससे पहले नहीं करनी चाहिए। चुनाव होंगे चार पाँच महीने छः महीने में, तो जो चुनाव होंगे उसके बाद ही आपको एक क्लैरिटी मिलेगी अगले पाँच साल की, और उससे चुनाव के आसपास ही आपको एक अच्छा डिप करेक्शन चीज़ें मिल सकती हैं, उससे पहले मिल सकती हैं जहाँ पे आपको एंट्री लेनी चाहिए, इस पॉइंट पे नहीं। तो ये फिलहाल मेरा यहाँ पे व्यू है। बैंक निफ्टी की बात करें तो जो निफ्टी है फिलहाल, निफ्टी का मैंने लेवल बताया ट्वेंटी थाउजेंड थ्री हंड्रेड तक आ सकता है। बैंक निफ्टी forty eight thousand two ninety two पे है फिलहाल। अगर बैंक निफ्टी में करेक्शन आया तो कहाँ तक आ सकता है, मेरा मानना है फोर्टी सिक्स थाउजेंड एक लेवल है जहां तक आ सकता है। अभी हम फोर्टी एट टू हंड्रेड पे हैं, दो हज़ार पॉइंट का एक डिप आ सकता है। बैंक में अभी इमीडिएटली इतना ही डिप दिखता है, अगर वो लेवल टूटा तब उसके बाद, बाद ही हम बात कर सकते हैं, फिर आपका लेवल forty three nine hundred, forty three eight hundred तक आ सकता है। तो इमीडिएटली जो सपोर्ट है बड़ा वो फोर्टी सिक्स थ्री हंड्रेड है, और उसके बाद ही हम देखेंगे कि क्या करने की कोशिश करता है बैंक निफ्टी। लेकिन निफ्टी फिर भी स्ट्रांग था, बैंक निफ्टी इतना स्ट्रांग नहीं था। पुराने ऑल टाइम हाई से सिर्फ दो हज़ार पॉइंट, टू थाउजेंड टू हंड्रेड पॉइंट का हाई बनाया इसने, जबकि निफ्टी ने पुराने हाई से बहुत बड़ा हाई बनाया है। तो ये एक डिफरेंस है कि निफ्टी काफ़ी चला है, तो जो चला है तो वो फिर देगा भी, गिव अप भी ज़्यादा करेगा। तो ये चीज़ थोड़ा डर आपको बनी रहेगी। तो ये फिलहाल 2024 के लिए मेरा आइडिया है। और अगर सेक्टर की बात करें तो बहुत सारे स्टॉक्स, आज भी मैं कुछ स्कैनर्स लगा के टेक्निकली देख रहा था कौन से स्टॉक्स, तो बहुत सारे स्टॉक्स अभी चलना बाकी हैं और जो चल चुके हैं टेक्निकली हम बात करें मंथली टाइम फ्रेम में चार्ट्स देखोगे आप, बॉलिंजर बैंड या जो भी आरएसआई लगाओगे, वो सब लगाने के बाद जब आप देखोगे तो कुछ स्टॉक बहुत चल चुके हैं। तो जो चल चुके हैं पैसा उनसे निकलेगा और जो नहीं चले हैं उनमें पैसा आएगा, और ये आपको डिफरेंस अभी दिख जाएगा। आप जाके देखोगे तो कुछ स्टॉक अच्छा किया है आज और कुछ आपके फेवरेट स्टॉक पोर्टफोलियो के आज नहीं चले होंगे। तो ये अब रोटेशन होगा और ऐसा नहीं है कि इंडेक्स बहुत ज़्यादा गिरेगा, इसीलिए मैंने बोला इंडेक्स बहुत ज़्यादा नहीं गिरेगा, रोटेशन लेकिन ज़रूर होगा। और जो स्टॉक नहीं चले हैं, चलने की शुरुआत है, बहुत सारे स्टॉक आप स्कैनर्स और स्क्रीनर्स लगा के चेक कर सकते हो टेक्निकली कि वो स्टॉक क्या फिफ्टी टू वीक लो कब टच किया और उसके बाद उसने घूमा और घूमने के बाद अभी क्या चल रहा है, वॉल्यूम, वॉल्यूम में स्पाइक हुआ है, इस टाइप के लगा के आप चेक कर सकते हो। तो मुझे लगता है कि आपको बेटर आइडिया मिलेगा कौन से वो स्टॉक्स हैं। तो फिलहाल के लिए यही है, आ, बाकी डिटेल में हम वीडियो बनाएंगे अगले साल। फिलहाल के लिए आपको समझना ये है कि आपको अभी क्या करना चाहिए, आपको अपने पोर्टफोलियो पे नज़र दौड़ाना चाहिए। और आज मैं एक, मैंने एक स्क्रीन डाली, उसमें टी टी एम एल करके एक स्टॉक था, इसको खूब दौड़ाया गया, चार पाँच रुपये दस रुपये कितने का स्टॉक था। It went to two eighty rupees, two eighty rupees तक गया और टू एटी रुपीज़ से फिर ये वापस से फोर्टी नाइन आया। सोचो फोर्टी नाइन, फिफ्टी से भागा था, मेन एक ब्रेकआउट हुआ था, उसके बाद ये टू एटी गया और टू एटी से वापस फोर्टी नाइन आया। तो ये इतिहास गवाह है कि ऐसे स्टॉक्स जब कचरा स्टॉक्स भागते हैं तो वापस से ज़रूर आते हैं, लेकिन जब भाग रहे होते हैं तो दुनिया उनको पीछे से रीज़न देने की कोशिश करती है, मीडिया रीज़न देने की कोशिश होती है, सारे एक्सपर्ट भर भर के उसको खूब बातें करेंगे उसकी और आप फंस जाओगे। तो हमेशा याद रखो, अगर आपके हाथ में कोई कचरा स्टॉक लगा है, काफ़ी चल चुका है, टेक्निकली आरएसआई और ये सारी चीज़ें बड़े टाइम फ्रेम में काफ़ी ओवर ओवरबॉट एरिया में है, तो आप समझ लो कि आप कचरे में बैठे हुए हो और कचरा जो है जहाँ से उठता है वहीं पे वापस लौटता है। तो ये फिलहाल आज का एनालिसिस, आगे डिटेल में बताएंगे। ये वीडियो अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुंचाइएगा, उन्हें पता होना चाहिए कि उन्हें नए साल में सबसे पहले क्या करना है, वरना वो फंस जाएंगे। और रेट हाइक हुआ है, मार्केट भी ऊपर आया है, रेट कट होगा ज़रूरी नहीं है मार्केट और ऊपर जाए, इनफैक्ट मार्केट वहाँ से गिर सकता है, स्पेशली बैंक्स, क्योंकि रेट जब घटता है तो बैंक्स की जो प्रॉफिटेबिलिटी है उस पर भी चैलेंज आता है। अगर रिसेशन आ गया तो उससे भी बैंक की प्रॉफिटेबिलिटी में चैलेंज आता है। तो बैंकिंग स्टॉक्स में जितनी चाल अभी दिख रही है उतनी चाल अगले साल शायद ना दिखे, कंसोलिडेशन लंबा तीन चार महीने का आए, तो इस पर आपको फोकस करना है। I hope video अच्छा लगा, thank you very much. Subscribe ज़रूर करिएगा, लाइक ज़रूर करिएगा और वीडियो को शेयर अपने दोस्तों तक ज़रूर करिएगा। मिलते हैं बहुत जल्दी।